बहुत से fighters जो इंडिया में है और मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स में पार्टिसिपेट करता है, बहुत से fighters जो uh, या तो बॉक्सिंग या किक बॉक्सिंग या रेसलिंग या कोई भी दूसरा मार्शल आर्ट्स प्रैक्टिस करता है, वो जब UFC इवेंट जब देखता है तो वो एकदम शॉक हो जाता है। उनको ऐसा लगता है कि भाई ये मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स का सबसे बड़ा इवेंट है और हम ये इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहिए और ये ये हमारे लिए एक ड्रीम होता है। और आप मैसेज आप भेजते हो, चाहे आप देसी बीट डाउन या आप superfightleague या All India Mixed Martial Arts Association के फेसबुक पेज या हमारे ईमेल पे आप भेजते हो और आप कहते हो कि मुझे UFC में खेलना है। और ये ये बहुत बढ़िया ड्रीम है and it's it's a great it's a great dream and it's a great goal for yourself. लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझना सबसे ज़रूरी है कि हर एक स्पोर्ट में अलग अलग लेवल्स होता है। मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स में UFC ओलंपिक्स की तरह है, वो एक हाई लेवल है जहां पर जो एथलीट्स सालों सालों से प्रैक्टिस करके, एमेच्योर में पार्टिसिपेट करके, प्रोफेशनल में पार्टिसिपेट करके और प्रोफेशनल में बहुत हाई लेवल जीतने के बाद उनको UFC में पार्टिसिपेट करने के लिए चांस मिलता है। और UFC में भी बहुत fighters है जो जैसे एक दो तीन फाइट्स खेलने के बाद उनको UFC रिलीज कर देता है, क्योंकि वो UFC लेवल या UFC कैलिबर के नहीं है। सो, आपका जर्नी कहाँ से शुरू होगा? पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स जिम में ज्वाइन करना चाहिए, एक प्रॉपर ट्रेनिंग सेंटर में आप ज्वाइन करना चाहिए। एक प्रॉपर ट्रेनिंग सेंटर ज्वाइन करने के बाद करीबन एक साल, डेढ़ साल, दो साल प्रॉपर ट्रेनिंग करने के बाद, मतलब Brazilian jiu-jitsu, Muay Thai, kick boxing, boxing, ये सब चीज़ ट्रेनिंग करने के बाद आप एमेच्योर लेवल के कॉम्पिटिशन्स में आप भाग लोगे। और कौन से लेवल तक आप पार्टिसिपेट करना चाहिए? फॉर एग्जाम्पल, पहले आप inter club mixed martial arts amateur championship में पार्टिसिपेट करना चाहिए, जैसे कि एक क्लब वर्सेस दूसरा क्लब। इंटर क्लब के बाद डिस्ट्रिक्ट MMA चैंपियनशिप, डिस्ट्रिक्ट के बाद स्टेट MMA चैंपियनशिप, स्टेट के बाद रीजनल चैंपियनशिप्स या ऑल इंडिया या ओपन MMA चैंपियनशिप्स। उसके बाद आप हो सके आप नेशनल MMA चैंपियनशिप्स में पार्टिसिपेट करते हो। नेशनल में दो तीन साल मेडल जीतने के बाद या चैंपियन बनने के बाद हो सकता है आपको आपका जो नेशनल फेडरेशन आपको कोई इंटरनेशनल एमेच्योर चैंपियनशिप्स में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको चांस देगा। और हो सकता है आप MMA के वर्ल्ड चैंपियनशिप्स में भी आप पार्टिसिपेट करोगे। वो लेवल पार्टिसिपेट करने के बाद हो सकता है आप प्रो में आप डेब्यू करोगे।
मतलब हमने इंटर क्लब से स्टार्ट किया और हम नेशनल और इंटरनेशनल तक पहुंच गए। इंटरनेशनल पहुंचने के बाद हो सकता है आप प्रो लेवल में स्टार्ट करोगे। प्रो लेवल में बहुत से इवेंट्स है, जैसे कि superfightleague, जैसे कि वन चैंपियनशिप, बहुत से MMA इवेंट्स है जो प्रो है और ऑल ओवर द वर्ल्ड जो ऑर्गेनाइज किया जाता है, लेकिन UFC नहीं है। UFC का लेवल बहुत ही अलग है, UFC का लेवल बहुत हाई है। सो, अगर आपने फिर ये सब चैंपियनशिप्स खेलने के बाद एज अ एमेच्योर आपने अपना आपका एमेच्योर करियर आपने स्टॉप कर लिया और अभी आप प्रो में स्टार्ट करोगे। जब आप प्रो में स्टार्ट करोगे वहां से आपका ये प्रो जर्नी शुरू हो जाता है। प्रो होने के बाद आपको कम से कम 10 से 20 फाइट्स आपको फाइट करना है और आपको आपका रिकॉर्ड प्रॉपरली मेंटेन करना है। आपको एक प्रॉपर मैनेजर रखना है, आपको एक प्रॉपर टीम चाहिए जो आपको प्रॉपरली मैनेज करेंगे और ट्रेनिंग करेंगे, और वो टीम आपको प्रॉपरली मैनेज करेगा और वो प्रॉपर MMA प्रमोटर्स के साथ डील करेंगे आपके लिए। और जब आप ये लेवल तक पहुंच जाते हो तब हो सकता है, और जब आप proper 20 fights, 15 fights, 20 fights complete करने के बाद, सक्सेसफुली कंप्लीट करने के बाद, हो सकता है UFC आप पे ध्यान रखेगा, UFC आप पे नजर रखेगा और वो आपको कांटेक्ट करेगा, आपको या आपके मैनेजर को। तो UFC में पार्टिसिपेट करना इतना इजी जॉब नहीं है। अगर आपको UFC में पार्टिसिपेट करना है आपको ये लेवल से ही स्टार्ट करना है, और जब आप ये लेवल में पार्टिसिपेट करोगे और वो लेवल तक पहुंच जाएंगे तो प्रॉपरली आपका एंट्री UFC में हो सकता है। और जो fighters ये लेवल को प्रॉपर एंट्री फॉलो नहीं करते और शॉर्टकट ले लेते, तो वो UFC जाकर के हो सकता है अगर उनका एक बहुत ही अच्छा मैनेजर भी है और वो मैनेजर ने उनका बहुत अच्छा हाईलाइट्स बना करके उनको UFC भेज भी दिया, तो वहां जाकर के वो हार जाएंगे। और मुझे नहीं लगता है आपको पसंद लगेगा कि आप इतने बड़ा जर्नी करके UFC में जाकर के first fight, second fight, third fight हार के उन लोग आपको UFC से रिलीज करेंगे। सो इट्स ऑलवेज बेटर कि आप ये प्रॉपर जर्नी फॉलो करो, प्रॉपर अपना करियर को आप बढ़ाओ, आप अपना एमेच्योर स्टेटस, प्रो स्टेटस को प्रॉपरली डेवलप करके एक मैनेजर और प्रॉपर टीम आप बिल्ड करके फिर आप UFC का ड्रीम्स रखना चाहिए। लेकिन एक साल बाद या कोई यूट्यूब वीडियो देखने के बाद या एक या दो लोकल MMA फाइट्स करने के बाद या एक या दो sfl के फाइट्स करने के बाद भी आप UFC नहीं खेल सकते हो। हमें पता है हम सबको UFC खेलना है, लेकिन जब तक आपने ये प्रॉपर प्रोसेस फॉलो नहीं किया है और जब तक आप वो ले, वो लेवल या वो कैलिबर की आप फाइटर नहीं हो, आप UFC में नहीं खेल सकते हो। I am sorry about this bad news, लेकिन आपको मैंने एक गुड न्यूज़ भी दिया है कि ये एक प्रॉपर प्रोसेस है। सो प्लीज़ आप ये प्रोसेस फॉलो कीजिए और गुड लक। हो सकता है कि आप इंडिया की कोई एक fighters होगा जो UFC में जाकर के जीत के भारत का नाम रोशन करेगा। All the best.